Hey guys, welcome back to our channel. तो गाइस, ये ब्लॉग Laxmi Puja का ब्लॉग है जो बंगाली में होता है, Kojagori Laxmi Puja. और ये ब्लॉग बहुत ही लेट अपलोड हो रहा है क्योंकि तबीयत ख़राब होने की वजह से मैं ब्लॉग एडिट ही नहीं कर पाई। तो गाइस देखिए इधर हो रहा है आलपोना, बंगाली में बोलते हैं आलपोना। और इधर देखिए मेरे नानी, अ, नारियल का लड्डू बना रही है जो बहुत ही यम्मी बना था। और इधर देखिए मैं भी थोड़ा बहुत हेल्प कर रही हूँ नानी की। और इधर देखिए गाइस मेरे नानी सूजी का हलवा बना रही है। और गाइस ये ब्लॉग 28 अक्टूबर की है और बहुत ही लेट हो गई है ये ब्लॉग अपलोड करते करते। और इधर देखिए गाइस मेरे मामी, मेरे नानी और मेरी बहन सभी पूजा के आयोजन में व्यस्त है। और देखिए थोड़ा बहुत तैयारी हो गई है। तो गाइस अगर हमसे कुछ बोलने में या फिर कुछ भी गलती हो गई तो बहुत बहुत सॉरी, आप लोग प्लीज़ मैनेज कर लीजिए। और इधर देखिए गाइस मैं पूरी बना रही हूँ क्योंकि मैं भी थोड़ा बहुत हेल्प कर रही हूँ। और इधर मेरे नानी भी है। और इधर देखिए मेरे मामी भी है जो कि पूजा के आयोजन में व्यस्त है। और इधर देखिए गाइस मैं पूरी बना रही हूँ। और इधर देखिए पूरी बन के रेडी हो भी गई है। और इधर देखिए गाइस कितना सुंदर रंगोली बनाई है मेरी बहन ने, बहुत ही प्यारी है। और इसे तो आलपोना बोलते हैं बंगाली में। तो इधर देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो आप लोग आगे देखते रहिए, बने रहिए। तो गाइस इधर देखिए हमारे पंडित जी भी आ गए हैं। और इधर देखिए पूजा हो रही है, मैं भी पूजा कर रही हूँ, सब पूजा अंजलि सब कुछ हो रहा है। तो आप लोग बने रहिए, देखते रहिए। और इधर देखिए गाइस मेरी छोटी सी सिस्टर जिसको लक्ष्मी जी का रूप मतलब उनका जैसा सजने का मन था बहुत ही, तो मैंने उसको ज-, जो मतलब जैसा भी हो सजाया है, मतलब उतना भी तो अच्छा नहीं हुआ, फिर भी ट्राई किया है थोड़ा बहुत। तो इधर देखिए मैं उसको अच्छे से सजा रही हूँ। और इधर देखिए गाइस पूजा संपन्न हो गई है। और पूजा संपन्न होने के बाद घर का बहू घर की पूजा करती है। और इधर देखिए मेरे मामी भी पूजा कर रही है।
और इधर देखिए गाइस मेरे नानी और मेरी छोटी बहन बैठी है। और गाइस इधर देखिए गर्मा गर्म खिचड़ी बन चुकी है। और ये खिचड़ी मेरी मम्मी ने बनाई है, जो कि बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी था। और मेरी मम्मी का हाथों का स्वाद बहुत ही अच्छी है। और इधर देखिए मेरे नानी खाना खा रही थी, क्योंकि मेरे नानी ने सारा दिन कुछ नहीं खाया था, क्योंकि नानी ने उपवास रखा था और मैं और मेरी मामी और मेरी बहन ईशा ने भी उपवास किया था। और इधर देखिए ये है पंचमृत प्रसाद। पूजा संपन्न होने के बाद हम लोगों ने पहले ये प्रसाद खाई थी। और इधर देखिए, इधर है मिठाई, नारियल का लड्डू, खजूर और इधर भी बहुत सारे प्रसाद है। ये देखिए तिल का लड्डू। तो गाइस बहुत ही छोटू सा ब्लॉग है। अगर मुझसे कोई गलती हो गई तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। और मैंने बहुत मेहनत से ये ब्लॉग बनाई है, आप लोग प्लीज़ देखिए, स्किप मत कीजिए। और अभी देखिए मेरी छोटी सी बहन प्रसाद खा रही है। और इधर मैं भी हूँ, मैं भी प्रसाद खा रही थी। और इधर मेरी मामी भी है और उधर मेरे मम्मी भी प्रसाद खा रही थी। और गाइस आज का ब्लॉग इतना तक ही है। अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।